Hello friends, welcome to my YouTube channel Hp education hunt. Friends, इस वीडियो में हम कंप्लीट जीके की एक सीरीज शुरू करने जा रहे हैं जो आपके आने वाले हर एग्जाम के लिए ज़रूरी होगी। तो ये वीडियो का फर्स्ट पार्ट है। अगले आने वाले पार्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो वीडियो का सबसे पहला क्वेश्चन है, एशिया का सबसे पुराना शेयर बाजार बम्बई शेयर बाजार बीएसई, जिसे बॉम्बे स्टॉक ऑफ एक्सचेंज से भी जाना जाता था, इसकी स्थापना किस सन में हुई? तो फ्रेंड्स, इसकी स्थापना 1875 में हुई थी और ये कहाँ पर है? ये मुंबई के दलाल स्ट्रीट में है, मुंबई के दलाल स्ट्रीट में। सेकंड क्वेश्चन, जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए बनी अंतर्राष्ट्रीय संधि क्योटो प्रोटोकॉल को कब अपनाया गया था? तो फ्रेंड्स, इसे 1997 में अपनाया गया था। हम यहाँ पर जान लेते हैं क्योटो प्रोटोकॉल होता क्या है। क्योटो प्रोटोकॉल एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जिसे ग्लोबल वार्मिंग द्वारा हो रहे जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए बनाया गया था। फ्रेंड्स, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, cosmology किस क्षेत्र से संबंधित है? cosmology किस क्षेत्र से संबंधित है? cosmology, सबसे पहले तो हम जान लेते हैं cosmology क्या होती है। cosmology होती है जिससे हमें अपने ब्रह्मांड की उत्पत्ति का पता चलता है और हम ये जान सकते हैं कि हमारे ब्रह्मांड का विकास कब हुआ था और हमारे ब्रह्मांड का अंत कब होगा। तो फ्रेंड्स, cosmology ब्रह्मांड विज्ञान का एक सब्जेक्ट है जिसे हम ब्रह्मांड के बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं। देन नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ये प्रति वर्ष 10 दिसंबर को मनाया जाता है और इसका सबसे बड़ा उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है विश्व भर के लोगों का ध्यान मानव अधिकारों की ओर आकर्षित करना है। इसे यूनाइटेड नेशन ने 1950 में 10 दिसंबर को सबसे पहले मनाया था। गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, कथक नृत्य। यहाँ पर कथक पूछा है इन्होंने, कथकली नहीं पूछा है। कथक नृत्य किस राज्य का प्रमुख नृत्य है? तो कथक नृत्य उत्तर प्रदेश व राजस्थान का प्रमुख नृत्य है। तो गाइस, कथकली केरल का प्रमुख नृत्य है। गाइस, यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है। मैक्सिमम स्टूडेंट यहाँ पर कथक देखकर केरल के ऊपर ऑप्शन का आंसर लगा देते हैं, तो इसका आंसर होगा उत्तर प्रदेश व राजस्थान। तो गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, torpedo क्या है? तो गाइस, torpedo के बारे में हम जान लेते हैं कि torpedo होता क्या है। torpedo का अर्थ होता है पूरी तरह से नष्ट कर देना। ये एक समुद्री यंत्र है जिसे नेवी वाले यूज़ करते हैं और ये पनडुब्बी में यूज होता है। ये समुद्री युद्ध के लिए प्रयोग किया जाता है ताकि हम दूसरे जहाज़ों को पूरी तरह से नष्ट कर सकें। तो यहाँ से आपको torpedo का पता चल गया होगा कि torpedo क्या होता है। तो हम यहाँ पर देख लेते हैं torpedo क्या है। जल के नीचे काम करने वाला एक हथियार जिसे हम torpedo कहते हैं। देन नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, हिमाचल प्रदेश की सबसे प्राचीन रियासत कौन सी थी? तो ये रियासत थी त्रिगर्त। और गाइज, आप मुझे कमेंट करके बताओगे कि त्रिगर्त रियासत का संस्थापक कौन था।
देन नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। हिमाचल प्रदेश में कांगड़ा के अतिरिक्त कौन से जिले में चाय का उत्पादन होता है? तो गाइस कांगड़ा में तो सबसे ज़्यादा चाय का उत्पादन होता है, साथ ही में दूसरे नंबर के ऊपर मंडी भी आता है जहां पर चाय का उत्पादन सबसे अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। वेदों में किस नदी को स्तुद्र कहा गया है? तो वेदों में सतलुज नदी को स्तुद्र कहा गया है और ये हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी है। गाइस कमेंट करके बताना सतलुज नदी कहाँ से निकलती है। देन गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। शिवालिक क्षेत्र में विवाह के अवसर पर गाए जाने वाले गीतों को क्या कहते हैं? तो इसे हम लाहणे कहते हैं और ये गीत हिमाचल प्रदेश में गाए जाते हैं। तो गाइस आप बताएंगे हिमाचल प्रदेश के किस जिले में ये गीत गाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय किस देश में स्थित है? ये भारत के गुरुग्राम में स्थित है। कहाँ पर है? भारत के गुरुग्राम में स्थित है। इंटरनेशनल सोलर अलियांस सौर ऊर्जा पर आधारित दो देशों का सहयोग संगठन है। इसे 13 नवंबर 2015 को भारत और फ्रांस सरकार द्वारा पेरिस में अपनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया परशुराम पुरस्कार किस लिए दिया जाता है? तो ये खेल कूद के लिए दिया जाता है और हिमाचल प्रदेश सरकार ने इसे सबसे पहले 1987 में दिया था। तो गाइस आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि हिमाचल प्रदेश में सबसे पहला परशुराम पुरस्कार किसे मिला था और किस क्षेत्र से संबंधित मिला था। गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूतनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? गाइस भूतनाथ मंदिर का निर्माण अजबर सेन ने करवाया था और ये कब करवाया था? 1527 एडी को। तो गाइस कमेंट करके बताएंगे कि भूतनाथ मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है। ये क्वेश्चन तो आप सभी को आना ही चाहिए। लास्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। महमूद गजनवी ने कांगड़ा दुर्ग को कब जीता था? इसने 1009 ईस्वी को कांगड़ा दुर्ग को जीता था और इसने कांगड़ा के एक बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर को लूटा था। तो आप गाइस मुझे कमेंट करके बताएंगे कि महमूद गजनवी ने कांगड़ा के सबसे किस प्रसिद्ध मंदिर को लूटा था। गाइस कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि आपको आने वाले अगली सीरीज़ के वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। Thank you and keep support my YouTube channel HP education hunt.